हेलो एवरीवन मैं हूँ सचीन और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे और जैसा कि हम देख रहे हैं पैथोन और पैथोन के इस क्लास में हम लोग आज देखने वाले हैं कॉमेंट ठीक है मतलब पैथोन में किस प्रकार से हम लोग क्या होता वह भी मैं आपको समझाओगा ठीक है तो इसके लिए मैं यहां पर जा रहा हूं और एक फाइल ले रहा हूं ठीक है और इस फाइल को मैं चलिए सेब भी कर देता हूं ठीक है न और जैसे कि हमारा दूसरा क्लास है ना तो इसमें मैं क्या कर रहा हूं देखिए एक कि एक फॉल्डर क्रेट कर रहा हूं और इस फॉल्डर का नाम मैं रख रहा हूं पी वॉाई और Creative ऑर अब कुछ भी नहां रख सकते हैं मैं यहां पर पीवाई नह Mac रख देते और उसके बाद में फाइल का नाम पिलाल में आज का जैसे की टॉपिक हमारा जो है वह है कॉमेंट तो मैं फाइल का नाम भी यहां पर कॉमेंट.py देता हूं ठीक है अब देखिए करें यहां पे सबसे पहले मैं आपको इनफिक हाब्ड अब देखिए इसलस आगे अभी तक हम लोग इसका ऊंट नहीं देखिए कुपाइज़न का फीत्ड देख में यहां पर आपको दिखाता हूं कि print function use करते हैं हम लोग तो जब यह inverted कॉमा के अंदर लिखते तो particular यही वाला चीज print होता है output में है ना जैसे मैं यहां पर लिख देता हूं आँ आँ ऊपर में मैं लिख देता हूं welcome और उसके बाद में यहां पर फिर से मैं print लिख रहा हूं और उसके बाद फिर मैं यहां पर लिख देता हूं to my class ठीक है और इसको अगर मैं run करके दिखाऊं आप लोगों को तो देखिए यहां पर यह दोनों लाइन प्रिंट हो रहा है welcome भी प्रिंट हो रहा है to my class भी प्रिंट हो ठीक है अब अगर यहां पर पहला वाला जो है इसके आगे मैं अगर हैच का sign दे दूँ ठीक है मैंने यहां पर हैच का sign दे दिया और उसके बाद अगर मैं run करूं तो आप देखिए उपर में जो हमारा था welcome वाला यहां पर देखिए यह रन नहीं हो रहा है ठीक है तो यह क्या हो गया यह comment हो गया यह comment line हो गया comment line क्या होगा execute नहीं होगा बात समझ में आ रहा है execute नहीं होगा जैसे यह print welcome था तो यह execute नहीं हो रहा है इसको यह पढ़ ही नहीं रहा है तो इस चीज का program है और कहा कहा क्या चीज आप इंसलाइस कर रहे है अगर कोई function मना रहे तो किसके लिए function मना रहे है तो क्या होता है जब भी हम लोग program करते हैं तो particular चीज के लिए अगर हम लोग comment दे दे जैसे मैं यहां लिख देता हूँ this is comment इस प्रकार से ठीक है तो क्या हो तो दुबारा जब हम इस program को देखे या फिर हमारा program को और देखे तो उसको भी हमारा program अच्छा से समझ में आएगा क्योंकि हम लोग अपना program का हर जेगा क्या करके रखे comment देखे रखे ठीक है जैसे यहां पर मैं लिखना चाहता हूं यहां पर मैं लिखना चाहता हूं वाई यूजिंग वाई यूजिंग प्रिंट परिंट फंक्शन थिक है वी डिस्प्ले और वी प्रिंट अ सम्टिंग इन आउट्पूट तो अगर मैं इसको सेब कर दूं आउट्पूट ठीक है तो दुबारा कोई भी अगर इस program को खोलेगा तो क्या होगा यहां पर जैसे प्रिंट फंक्शन लिखा हुआ है तो प्रिंट फंक्शन के बारे में वो खुद बखुर यहां समझ है और अगर मान लिजी कि अगर मौल्टिपल लाइन हम लोग ड़ोगर उस प्रकार से दे सकते हैं यहां पर फिर हैके फिर यहां पर में लिख सकता हूँ इस ए इस अनदर कोमेंट इस प्रकार से दे सकते हैं ठीक है लेकिन और एक तरीका होता है और एक तरीका क्या होता हो कॉमेंट देने का हम लोग इस प्रकार से भी दे सकते हैं ऐसे करके लिए जैसे मैं यहां पर टीन लाइन दूं और उसके बाद फिर मैं यहां पर लिखूं देज और फिर नीचे जाओं और यहाँ पर लिख दूं म यू ल टी आई मल्टी लाइन सी ओ एम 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 एंटी कॉमेंट और फिर नीचे में यहाँ पर हम लोगों को यह इस प्रकाथ से यहाँ पर बंद करना होगा पर्टेम मैंने यहां पर जलती किया है यहां पर हम लोगों को इस तरह से लिखना होतम ऐसे फिर ऐसे और फिर यहां पर यहां पर भी डबल इसके लिए जैसे कि पहले मैंने यह साइन दिया था यह मैं गलती से टाइप कर दिया था ठीक है इसको मैं सुधार ले रहा हूं यहां पर देखिए डबल इंवेटिट कोमा यहां पर तीन बार देना है ऐसे देंगे इसके अंदर में हम लोग चीचना भी चाहें जैसे यहां पर मैं और लिखूं लाइन थ्री लाइन लाइन फोर ठीक है इस प्रकार से हम लोग बहुत सारा कॉमेंट दे सकते और हम लोग जब इसको रन करेंगे तो देखिए उपर में जो लिखा हुआ है वह रन नहीं होगा ठीक है ना यहां पर सिर्प्रिंट के अंदर में टू कि वह रहा है उपर का यह लाइन में जो हम लोग लिखे ते यह रन नहीं हो रहा है थीक है ना तो मैं आसा करता हूं कि आपको कॉमेंट समझ में आओगा कि पैसमें इस प्रकारत है हम लोग कॉमेंट का क्यों यूज किया जाता है थीक है